नमस्कार साथियों, नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूं Bharat Korana और आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम बात करेंगे sec-, second year history, BA second year history के सेकंड पेपर के अंतर्गत जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनके बारे में, सेकंड पेपर के बारे में, है ना, कि कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो आपके एग्जाम की दृष्टि से, अ, आने की संभावना रहेगी उन प्रश्नों के बारे में। तो आपका जो सेकंड पेपर है उसके अंदर है विश्व का इतिहास। विश्व का इतिहास 15वीं शताब्दी से 1945 ईस्वी तक, यानी देश आज़ाद होने से 2 साल पूर्व तक, ये आपके एग्जाम में आएगा। ठीक है, तो इसके अंतर्गत कुल आपके 5 यूनिट हैं। मैं उन 5 यूनिटों से जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं उनके ऊपर चर्चा करूंगा। ठीक है, हिंदी भी पढ़ाते हैं पर हमारे पास में डिग्री है, मैं डबल एम ए हूँ, हिस्ट्री से हूँ, तो हिस्ट्री का भी एक अनुभव है, वो मैं आपके साथ में साझा करूँगा। आप अगर नए नए हैं चैनल पे तो एक बार सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि सब्सक्राइब करने के पैसे नहीं लगते। सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक भी जरूर करें, ठीक है, और अपने मित्रों तक ये वीडियो जरूर शेयर करें ताकि हमारा नया नया प्रयास सफल हो। ठीक है, देखिए सबसे पहले महत्वपूर्ण है वो है पुनर्जागरण। कौन सा है प्यारे विद्यार्थियों? पुनर्जागरण। अब हिंदी के दृष्टि से मैं बता दूं, ये मात्रा यहां नहीं लगेगी, ये पुनर्जागरण हो जाएगा। ये पुनः, ये र को रेफ को यहां पढ़ेंगे, पुनर्जागरण हो जाएगा। पुनर्जागरण से आप क्या समझते हैं? 2 नंबर का प्रश्न बन सकता है, लघुत्तरात्मक भी बन सकता है, और ज़्यादातर संभावना यहाँ से निबंधात्मक बनने की रहेगी। तो पुनर्जागरण के बारे में आपको पढ़ के ही जाना है, किसी तरह की रिस्क नहीं लेनी है। भाई आप पढ़ के नहीं जाओगे तो वहाँ पे बैठे बैठे फिर क्या करोगे? एक दूसरे को देखोगे, सब मुँह पानी पीना हुआ, सब मुँह वहाँ पानी पीना हुआ, मतलब आप बार बार राउंड लगाओगे। इससे बेहतर है इसको आप पढ़ के जाएं। ठीक है, इसका तात्पर्य, इसके परिणाम कुछ भी आपसे पूछ सकते हैं, पर पुनर्जागरण को मुद्दे को आपको पढ़ के जाना है। फिर आपके आता है सामंतवाद। तो सामंतवाद के उत्थान और पतन, उत्थान का मतलब शुरू होना, पतन का मतलब खत्म हो जाना। सामंतवाद क्यों शुरू हुआ और सामंतवाद क्यों खत्म हुआ, इसके रिगार्डिंग प्रश्न बनने की पूरी कोशिश रहेगी, पूरी संभावना रहेगी, तो आप इसको सामंतवाद को जरूर पढ़ें। ठीक है, अब देखो इन एक एक को मैं समझा नहीं सकता क्योंकि समय अपने पास में कम है, फिर आप खुद भी बोर हो जाओगे वीडियो देखते देखते। ठीक है, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं कि कौन सा और जो महत्वपूर्ण प्रश्न है वो आपके आने की संभावना रहेगी। तो धर्म सुधार आंदोलन, धर्म सुधार आंदोलन ये आपके एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। क्यों है? क्योंकि बहुत सारे धर्म सुधार आंदोलन हुए, जैसे दयानंद सरस्वती ने किए धर्म सुधार किए, ठीक है, गोविंद गुरु ने किए। हालांकि आपके जो सिलेबस में है उनको आपको पढ़ना है, पर धर्म सुधार आंदोलन से आप क्या समझते हैं, इतना सा एक लाइन आ गई और आपको पार्ट सी में अगर वो क्वेश्चन आ गया तो आपके लिए बड़ी जहोजिद हो जाएगी अगर आपने उसको तैयार करके, उस पार्ट को तैयार करके आप नहीं गए हैं तो इसको आप जरूर पढ़िएगा। पर ये विश्व का इतिहास है, इसलिए धर्म सुधार आंदोलन का जब नाम आता है तो मार्टिन लूथर का नाम जरूर आएगा। तो मार्टिन लूथर की किताबों के नाम भी आपको पढ़ के जाना है। ये अति लघुत्तरात्मक दो नंबर वाले सवाल में भी ये आ सकता है, मार्टिन लूथर की प्रमुख पुस्तकों के नाम लिखिए, मार्टिन लूथर कहाँ के थे, क्या है, परिचय दीजिए। तो मार्टिन लूथर का सही धर्म सुधार आंदोलन में मार्टिन लूथर की भूमिका, इस प्रकार से प्रश्न बन सकता है, तो जरूर आप पढ़ के जाइएगा। फिर यहाँ पर आता है एक और प्रश्न, क्योंकि इसकी शुरुआत ऐसा मान, ऐसा माना जाता है इसकी शुरुआत है वो यूरोप से हुई थी। तो यूरोप में धर्म सुधार आंदोलन कौन से हुए, किस प्रकार से हुए, उसको समझाइए, तो इसको आपको पढ़ के जाना है। प्यारे विद्यार्थियों, यूरोप में हुआ क्या था कि एक आंदोलन चला था, प्रोटेस्टेंट, प्रोटेस्टेंट, ये जो आंदोलन है इसके रिगार्डिंग अति लघुत्तरात्मक प्रश्न बनने की संभावना है, तो इसको आप जरूर पढ़िएगा। प्रोटेस्टेंट जो धर, जो आंदोलन है उससे आप क्या समझते हैं, तो इसको आप जरूर पढ़िएगा। फिर वापस से निंदात्मक प्रश्न बनने की संभावना यहाँ रहेगी, वाणिज्यवाद से आप क्या समझते हैं, वाणिज्यवाद से आप क्या समझते हैं, तो वाणिज्यवाद को आपको पढ़ के जाना है। इससे आप क्या समझते हैं, क्योंकि ये बड़ा वाला अगर प्रश्न आ गया तो फिर दिक्कत हो जाएगी अगर आपने पढ़ नहीं रखा है। अगर पढ़ रखा है तो, तो कोई किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। हालांकि सेकेंड ईयर के जो मेरे बच्चे हैं वो काफ़ी, एक तो अनुशासित काफ़ी हैं, ईमानदार भी काफ़ी हैं, और अपने गुरु के प्रति उनकी श्रद्धा है, सच में वो ता-, तारीफ़ काबिल है। मैं पूरे सेकेंड ईयर के बच्चों को अग्रिम शुभकामनाएं देता हूं। आगे की ओर चलते हैं। औद्योगिक क्रांति जो आई थी वो यूरोप में, यूरोप में औद्योगिक क्रांति के रिगार्डिंग आपके प्रश्न बन सकता है, तो इसको आप पढ़ के जरूर जाएं। क्या समझते हैं, विवेचना, समीक्षा, परिणाम, इस प्रकार से प्रश्न बन सकता है। या फिर यही आ सकता है, औद्योगिक क्रांति से आप क्या समझते हैं बताइए, तो फिर आपको बताना पड़ेगा ना। उद्योग धन एक, एक प्रत्यय के कारण, अब मुझे हिंदी नहीं बड़ा बतानी चाहिए, पर मेरा एक हिंदी विद्यार्थी के रूप में रोल है उसके तहत बताता हूँ। उद्योग में एक प्रत्यय के कारण जो एक लगा इसलिए ऊ का ओ बन गया, इसलिए देखो यहाँ पे ओ बन गया, औद्योगिक बन गया, ठीक है। तो औद्योगिक क्रांति से आप क्या समझते हैं, इसके राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक परिणाम, क्योंकि हर चीज़ के एक इफेक्ट पड़ता है। आई बात समझ में? जैसे आप घी खा रहे हैं तो भाई घी खाने से क्या होगा, शारीरिक इफेक्ट पड़ेगा। घी खाने से पैसे भी खर्च होंगे, क्योंकि घी लाएंगे, खोखा खाएं तो गायें देती नहीं है ना, तो उसको भी भैंस है गाय है तो उसको कपास डालना पड़ता है वगैरह वगैरह, दलिया वगैरह, तो पैसा भी लगता है। तो घी आप जब लाएंगे तो उसके पैसे भी लगेंगे, इसका मतलब आर्थिक है ना। फिर सामाजिक, भाई आप ही हेल्थ अच्छी होगी तो आप सामाजिक रूप से, इस प्रकार से सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक, इस प्रकार से जो प्रभाव पड़ते हैं, तो वो का वो प्रभाव इस औद्योगिक क्रांति से क्या पड़ा, तो उसको आपको पढ़ के जाना है, ठीक है। एक गौरवपूर्ण क्रांति हुई अठारह नहीं सॉरी सोलह सौ अट्ठासी के आसपास में, ये हुई थी इंग्लैंड में, गौरवपूर्ण क्रांति। ये लघुत्तरात्मक प्रश्न बनने की संभावना है। इंग्लैंड में गौरवपूर्ण क्रांति से आप क्या समझते हैं बताइए। तो गौरवपूर्ण क्रांति आप जरूर पढ़े, गौरवपूर्ण क्रांति, ठीक है। फिर देखो हर एक देश आज़ाद होता है, उसी प्रकार से अमेरिका भी आज़ाद हुआ। तो अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम, स्वतंत्रता संग्राम, यहाँ अमेरिका के, हाँ भाई अमेरिका जो आज़ाद हुआ विश्व में एक अनोखी घटना थी। अब अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम के बारे में अपने विचार लिखिए, उसके कारण और परिणाम, ये प्रश्न बनने की संभावना रहेगी। फिर देखो फ्रांस जैसे देश है, है ना, अलग अलग होते हैं ना, एक जगहों के नाम होते हैं, जैसे गड़ा, गोंगावा, दयालपुरा, मादरी, सल्डी, जोड़ा, उकलडा, आवर, भेवाड़ा, उसी प्रकार से एक देश है उसका नाम है फ्रांस। तो फ्रांसीस में जो क्रांति हुई उसका हो गया फ्रांसीसी क्रांति। तो फ्रांसीसी क्रांति से आप क्या समझते हैं, उस क्रांति के कारण क्या थे, उसके बारे में आपको पढ़ के जाना। और फ्रांस की क्रांति सच में बहुत महत्वपूर्ण है और एक महत्वपूर्ण घटना है। इसके बारे में हिस्ट्री के पेपर में ये प्रश्न बनने की पूरी की पूरी गुंजाइश रहेगी, ठीक है, इसको आप जरूर पढ़ें। ये सत्रह सौ नवासी के आसपास में हुई थी, वन सेवेंटी एटी नाइन। फिर नाम आता है नेपोलियन बोनापार्ट। नेपोलियन बोनापार्ट ने कहा था, मुझे हजार तलवारों से डर जितना नहीं लगता जितना किसी एक अखबार से डर लगता। यही वो नेपोलियन बोनापार्ट है। इसके जीवन वृत्त के ऊपर, इसकी उपलब्धियों के ऊपर प्रश्न आ सकता है एक निबंधात्मक रूप से, इसको आप जरूर पढ़िएगा। इसकी अगर प्रमुख <clears throat> कुछ पुस्तकें अगर हो तो इसके ऊपर भी आपको पढ़ के जाना है। ये उत्थान और पतन, नेपोलियन के पतन होने के कारण क्या है, ये महत्वपूर्ण है, इसको भी आप जरूर पढ़िएगा।
फिर आप फ्रांस के बाद में नाम आता है जर्मनी। तो जर्मनी के एकीकरण, जिस प्रकार से राजस्थान में जो एकीकरण हुआ है ना, भारत में जो एकीकरण हुआ उसमें सरदार वल्लभ भाई पटेल की भूमिका थी, उसी प्रकार से जर्मनी के एकीकरण में बिस्मार्क की भूमिका थी। तो बिस्मार्क की पुस्तकों के नाम, बिस्मार्क के ऊपर या फिर जर्मनी के एकीकरण से आप क्या समझते हैं, प्रश्न बन सकता है। तो प्यारे विद्यार्थियों, उसको आपको पढ़ के जाना है। ठीक है, बोर्ड साफ करके वापस बता रहा हूँ कि अगली कड़ी में और कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखो, आपको जितना पढ़ना था उतना तो आपने पढ़ लिया, ठीक है भाई। रहनी हुई तो वह तो एक फेरा में पी रही, जानी हुई तो वह हाथ खादा बूढ़ी पी जाई, आई बात है मैं। तो मतलब अब आपको जो पढ़ना था वो तो आपने पढ़ लिया। अब आपको बता रहा हूँ मैं महत्वपूर्ण प्रश्न कि इनको तो आप पढ़ के ही जाओ, तब नैया पार हो गई, नहीं तो हिस्ट्री में बात आता वटे रा वटे नदियों में बोया मादा ने लादा अतरई खादा कणे देखिया। तो वो चीज़ें हैं, पढ़ के जाना है, नहीं तो ड्यू आने की पूरी पूरी संभावना रहेगी। ठीक है प्यारे विद्यार्थियों, जर्मनी के बाद में हुआ इटली का एकीकरण। तो इटली के एकीकरण से भी प्रश्न बनने की संभावना रहेगी, इसको आप जरूर पढ़िए। इटली के एकीकरण में एक जिस प्रकार से जर्मनी में था बिस्मार्क का योगदान, उसी प्रकार से इटली में था काबूर का योगदान। तो काबूर के योगदान के ऊपर प्रकाश डालिए, इस तरह से प्रश्न बन सकता है। ठीक है, और इटली में और नाम आते हैं मेजिनी, गेरीबाल्डी, मेजिनी, गेरीबाल्डी और काबूर। इन तीनों की किताबों के नाम आप जरूर भी याद कर लेना, इनके सन भी याद कर लेना। ये प्रश्न आएगा ही आएगा, क्योंकि ये प्रश्न मेरे भी आया हुआ है जब मैं आपकी तरह कॉलेज क्या करता था। ठीक है, इनका एकीकरण में योगदान पूछ सकते हैं आपको। ठीक है, तो ये आपको पढ़ना है प्यारे विद्यार्थियों, इनको आपको पढ़ना ही पढ़ना है। देखो एग्जाम आपके सर के ऊपर है। ठीक है, इसके बाद में आपका प्रश्न बनने की पूरी की पूरी संभावना रहेगी प्रथम विश्व युद्ध, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, 1914 से 1918। तो प्रथम विश्व युद्ध के कारण, परिणाम, है ना, क्या प्रभाव पड़ा राजनीतिक रूप से, सामाजिक रूप से, धार्मिक रूप से, ठीक है। और इसके कारण सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण है इसका प्रश्न बनने का वो ये है कि इसमें कारण और परिणाम, इसको तो आपको पढ़ के ही जाना है। ठीक है, और इसका जो तात्कालिक जो कारण था, ऐसा माना जाता है कि ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रेलिया नहीं, ऑस्ट्रिया के राजकुमार की हत्या कर दी गई थी। ठीक है, फिर एक क्रांति हुई रूस में, कहाँ पे हुई, क्योंकि अपन वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ रहे हैं ना, तो वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ रहे हैं तो देखो जो इंडियन हिस्ट्री थी और आज वो तो आपने पढ़ ली पहले पार्ट में, भाग एक में, पहले पेपर में। सेकंड में वर्ल्ड हिस्ट्री है, तो सेकंड में जो वर्ल्ड हिस्ट्री है तो ये हरोणा महादेव जी या फिर हरोणा है, आवर है, जालोर है, ये नहीं आएंगे उसमें, है ना।
ऐसे गांव, ऐसे गांवों के नाम वगैरह, शहरों के नाम नहीं आएंगे, उसके अंदर वर्ल्ड का पूछेंगे। कहाँ का पूछेंगे? वर्ल्ड का, ठीक है। तो फिर आता है रूस में बोल्शेविक क्रांति, 100% प्रश्न बनना तय है, गारंटी, क्योंकि बड़ा महत्वपूर्ण है ये। ये घटनाएं बड़ी महत्वपूर्ण हुई है वर्ल्ड में और इन घटनाओं से प्रश्न बनने निश्चित है, ठीक है। और यहाँ पर रूसी क्रांति हुई थी 1917 में, तो रूसी क्रांति से भी प्रश्न बनने की गुंजाइश रहेगी। रूसी क्रांति 1917, इसको आप जरूर पढ़ के जाइएगा। फिर है पेरिस शांति सम्मेलन। पेरिस में एक शांति सम्मेलन हुआ, उस पेरिस शांति सम्मेलन से प्रश्न आएगा, कब हुआ, आलोचनात्मक मूल्यांकन, कौन सी तिथि बोलो, कौन से सन में हुआ, वो आप जरूर पढ़ के जाए, या उसके निर्णय क्या थे, ये महत्वपूर्ण है। भाई साहब जर्मनी में नाजीवाद था, कहाँ पे था? जर्मनी में नाजीवाद। तो जर्मनी के नाजीवाद के ऊपर निबंध आ सकता है, है ना, उसका क्या योगदान है, कारण क्या है, इससे, इससे प्रश्न बनने की गुंजाइश रहेगी, ठीक है। भाई कारण क्या है, कारण किसका, नाजीवाद बनने का कारण क्या है, नाजीवाद जो उसका उत्थान क्यों हुआ, ये प्रश्न बनने का गुंजाइश रहेगी। फिर आता है जर्मनी के साथ में इटली, खाने की नहीं, इटली एक देश है, तो इटली में फांसीवाद, इटली में कौन क्या चला, फांसीवाद। तो फांसीवाद के कारण क्या थे, उत्थान के कारण क्या थे और क्या परिणाम निकले, इसके रिगार्डिंग आपसे प्रश्न पूछ सकता है, ठीक है। वीडियो को मैं ज़्यादा लंबा नहीं करूंगा, पर ये जो मैंने प्रश्न बताए हैं ना, इन प्रश्नों को आप ज़रूर पढ़ना, 100% आपको पास होने की जिम्मेदारी मैं दे रहा हूं कि आप 100% इसको आप करके आइएगा। विवेचना आराम से इन प्रश्नों को पढ़ने के बाद में, करने के बाद में आपको पास होने की जिम्मेदारी या पास होने की गारंटी मैं दे रहा हूँ, आप पास हो जाएंगे, ठीक है। और इटली में मुसोलिनी जो था, मुसोलिनी का योगदान भी आपको पढ़ना है, हालांकि मैंने आगे बता दिया। फिर आता है संयुक्त राष्ट्र संघ, यहाँ राष्ट्र संघ के अंग, राष्ट्र संघ की स्थापना के कारण, इसके परिणाम, इसकी उपलब्धियां, इसकी असफलता, भाई कारण, उदय के परिणाम और पतन, राष्ट्र संघ के है ना, और पतन, इसके ऊपर इसमें कोई सा भी प्रश्न बन सकता है, पर कारण और पतन के प्रश्न बनने की पूरी पूरी कोशिश रहेगी। उसके बाद में आ जाता है द्वितीय विश्व युद्ध, सेकेंड वर्ल्ड वॉर। तो वो का वो वापस सेम टू सेम डर रहा, द्वितीय विश्व युद्ध। ये निंदात्मक प्रश्न में आएगा, या तो प्रथम विश्व युद्ध आएगा या द्वितीय विश्व युद्ध आएगा, आना ही आना है। ये बड़े महत्वपूर्ण हैं। तो कारण, परिणाम, प्रभाव, ये प्रश्न आ, ये जो चीज़ें हैं ये आने की संभावना रहेगी। फिर है, ये तो था राष्ट्र संघ। अब सेम टू सेम मैं वापस से बता रहा हूँ, संयुक्त राष्ट्र संघ, इसके अंग कौन कौन से हैं, इसके बनने के कारण कौन कौन से हैं, कारण मतलब उदय के कारण कौन कौन से, परिणाम क्या है, इसका पतन नहीं हुआ है, और इसके अंग कौन कौन से हैं, इसके भाग कौन कौन से हैं, कौन कौन से भाग। जिस प्रकार से संसद के तीन भाग है ना, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, उसी प्रकार से संयुक्त राष्ट्र संघ के भी अंग है, भाग है, तो उनके ऊपर आपका प्रश्न बनने की संभावना है। देखो फिर अब ज़्यादा मैं इतना बताऊंगा नहीं, ये जो बताया है इसको अगर आप पढ़ के चले जाते हैं तो बोलो मैं एक पक्की बात बता रहा हूँ कि आप पास हो जाएंगे, आपका ड्यू नहीं लगेगा, आपके अच्छे नंबर आएंगे। और सेकेंड ईयर के विद्यार्थियों के प्रति मेरा स्पेशल मोह है, एक ज़्यादा प्रेम है। मैं आपको सभी को, किसी का अब नाम तो क्या है बहुत ज़्यादा है मेरे दिमाग में, सबका नाम तो मैं नहीं ले पाऊँगा यहाँ पे, ठीक है, पर सभी को मैं तहे दिल से अग्रिम शुभकामना देता हूँ और हंड्रेड परसेंट आपका पेपर अच्छा रहेगा। और मैं कोशिश करता हूँ कि आप तक बेस्ट से बेस्ट पहुँचाऊँ। इस वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों तक साझा ज़रूर करें। फिलहाल मैं Bharat Korana आज लेता हूँ आपसे विदा। शुक्रिया, शब्बा खैर।